आज हम बात करेंगे पुरुषों में पाए जाने वाली एक सबसे प्रमुख समस्या इरेक्टाइल डिसफंक्शन के बारे में, इसके लक्षण, कारण, बचाव और उपाय, जिसमें कुछ घरेलू नुस्खों से लेकर प्रमुख आयुर्वेदिक औषधियाँ सभी के विषय में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। और इस श्रृंखला के समाप्त होते होते मैं एक बात पूरे यकीन के साथ कह सकता हूं कि इस समस्या को लेकर आपके मन में जो कुछ दुविधा है वो समाप्त हो चुकी होगी। तो चलिए विषय पर आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा अपने बारे में बता देना चाहूँगा। नमस्कार, मेरा नाम है Dr.Robin Sharma, मैं एक आयुर्वेदिक चिकित्सक हूँ और पिछले तकरीबन 20 सालों से भी अधिक समय से मैं आयुर्वेद के क्षेत्र से जुड़ा हुआ हूँ। मेरा क्लिनिक गुड़गांव में है और मैं प्रमुख तौर पर मेल फर्टिलिटी, डाइजेस्टिव सिस्टम और बालों से जुड़ी समस्याओं के लिए परामर्श देता हूँ। 30 की उम्र से अधिक भारत के लगभग 40% से अधिक पुरुषों को इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या है और महंगी महंगी दवाइयाँ जो इस समस्या को ठीक होने का दावा करती हैं उनसे यह बाजार भरा पड़ा है, पर यकीन मानिए अधिकतर कुछ भी काम नहीं करती, क्योंकि कुछ में तो अंग्रेजी दवाइयाँ मिलाकर बेची जाती हैं तो कुछ में केवल हाजमे का चूर्ण होता है और कुछ नहीं। और जो दवाइयाँ सही होती हैं वो हो सकता है उनके लिए सही ना हो जो वो दवा प्रयोग कर रहा हो, क्योंकि किसी भी समस्या को ठीक करने के लिए सबसे पहले उस समस्या के पीछे मौजूद कारण को समझने की ज़रूरत है, तभी वो समाधान संभव हो पाता है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं और सबसे पहले समझते हैं कि आखिर इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता क्या है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन, जिसे हिंदी में ध्वजभंग या स्तंभन दोष के नाम से जाना जाता है, इस समस्या में पुरुषों के जननांग मतलब लिंग में तनाव आने या फिर उसे बनाए रखने में परेशानी होती है। इसे भी आगे दो भागों में विभक्त किया जा सकता है, प्राइमरी ईडी और सेकेंडरी ईडी। प्राइमरी ईडी एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें व्यक्ति को कभी भी इरेक्शन आया ही ना हो। यह स्थिति बहुत कम देखने को मिलती है, मतलब इसे जन्मजात नपुंसकता कहा जा सकता है। और दूसरा है सेकेंडरी ईडी। इससे प्रभावित व्यक्ति को इरेक्शन पहले तो ठीक से आता था, पर अभी किन्हीं कारणों के चलते इरेक्शन अच्छे से नहीं हो पा रहा। तो जो प्राइमरी ईडी है वो असाध्य बीमारी है, मतलब उसे ठीक नहीं किया जा सकता। तो उसके विषय में हम पूरे कोर्स में बात नहीं करेंगे, हम पूरे कोर्स में केवल सेकेंडरी ईडी के बारे में बात करेंगे। मतलब जिन व्यक्तियों को पहले तो इरेक्शन अच्छे से आता था पर अब किन्हीं कारणों के चलते उस इरेक्शन में कमी आ गई है या फिर वो समाप्त होता जा रहा है। तो चलिए सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि आखिर इस समस्या के पीछे क्या कुछ कारण हो सकते हैं जिसके चलते इरेक्टाइल डिसफंक्शन की समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसको भी हम तीन भागों में विभक्त कर सकते हैं। सबसे पहला है शारीरिक कारण, दूसरा मानसिक कारण और तीसरा एनवायरमेंटल फैक्टर या एनवायरमेंटल कारण। शारीरिक कारणों के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। देखिए, एक चीज़ आपको पहले अच्छे से समझने की ज़रूरत है कि आखिर इरेक्शन आता किस प्रकार है। जब भी आप उत्तेजित होते हैं तो आपके मस्तिष्क से संकेत आपके अंगों तक फॉरवर्ड किया जाता है, जिसके चलते हमारे लिंग में रक्त का प्रवाह बढ़ जाता है और लिंग की संरचना कुछ इस प्रकार की होती है कि वहां जाकर ब्लड इकट्ठा हो सकता है, स्टोर हो सकता है, जिसके कारण लिंग का आकार बड़ा और सख्त हो जाता है। अब जो ब्लड लिंग में आकर इकट्ठा हुआ है वो वापस ना जाए, उसे रोकने के लिए एक वाल्व जैसी संरचना होती है। आसान भाषा में मैं आपको बताऊं तो एक ढक्कन जैसी संरचना होती है जो बंद हो जाती है, जिसके चलते खून वहीं पर स्टोर रहता है और तनाव बना रहता है। अब ये समझिए कि दिक्कतें कहाँ कहाँ आ सकती है। सबसे पहली दिक्कत तो ब्लड ही लिंग में अच्छे से ना पहुँचे, दूसरी दिक्कत ब्लड अच्छे से स्टोर ना हो पाए, और तीसरी दिक्कत ब्लड को वो होल्ड ना कर पाए। तो इसमें सबसे अधिक दिक्कतें जो सामान्य तौर पर देखने को मिलती है कि ब्लड वहाँ अच्छे से पहुँच ही नहीं पाता। इसके पीछे भी बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे हाई ब्लड प्रेशर, उसके चलते ब्लड वेसल्स श्रिंक या सिकुड़ना स्टार्ट हो जाती हैं, जिसके चलते भी ये समस्या हो जाती है। इसके अलावा बहुत सारी एलोपैथिक दवाई है, उसके विषय में हम आगे बात करेंगे। इसके अलावा अगर किसी का दिल कमज़ोर है, हृदय से संबंधित समस्या है, तो भी ब्लड अच्छे से वहाँ नहीं पहुँच पाता और इरेक्शन में दिक्कत आती है। इसके अलावा कुछ पुरानी बीमारियाँ, खास तौर पर किडनी से जुड़ी, हार्ट से जुड़ी या फिर लीवर से जुड़ी पुरानी बीमारियाँ इस प्रकार की स्थिति को उत्पन्न कर सकती हैं। और हाँ, यहाँ हम डायबिटीज़ का भी नाम ज़रूर लेंगे, क्योंकि हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बहुत नकारात्मक तरीके से प्रभावित करता है और और उसमें भी ये दिक्कतें आगे चलकर होती हैं। यहाँ एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर दिमाग से ही सिग्नल अच्छे से नीचे तक ना जा पाए तो भी ये समस्या आ सकती है। ऐसी कंडीशन में न्यूरोलॉजिकल इश्यूज मिलते हैं, जो ख़ास तौर पर डायबिटिक पेशेंट्स में अधिक देखने को मिलते हैं। ऑटो इम्यून डिजीज़ है अगर किसी को, या फिर स्पाइनल कॉर्ड में किसी तरह की इंजरी हुई है वहाँ, या या फिर वहाँ पर किसी प्रकार की परेशानी है, उसके चलते इस प्रकार की समस्या हो सकती है। इसके अलावा हार्मोनल इम्बैलेंस भी एक बहुत बड़ा कारण आज के समय में बनता जा रहा है, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन की कमी आज तक के अपने सबसे निचले स्तर पर है और ये इस समस्या का सबसे प्रमुख कारण आज के समय में है। अभी हमने केवल कारणों के बारे में बात की, चिंता मत कीजिए, हम समाधान के ऊपर भी बात करेंगे। अब जैसा मैंने आपको बताया था कि ब्लड स्टोरेज जहाँ पर होती है वहाँ अगर दिक्कत है तो भी इस प्रकार की समस्या हो सकती है। तो अगर वहाँ पर लिंग में किसी प्रकार की चोट है, घाव है, तब भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। और वहाँ पर डैमेज होने का जो सबसे प्रमुख कारण आज के समय में मिलता है वो है एलोपैथिक दवाइयों का प्रयोग। बहुत सारे बच्चे एलोपैथिक दवा जैसे सिल्डेनाफिल, जो बाज़ार में पचास या सौ एम जी की डोज में आसानी से उपलब्ध है, वो ना समझी में बहुत अधिक मात्रा में बहुत लंबे समय तक प्रयोग करते रहते हैं, तब भी ये संरचना अंदर से रप्चर हो जाती है, वहाँ से टूट जाती है, जिसके चलते वहाँ ब्लड जाकर स्टोर ही नहीं हो पाता। इसके अलावा वाल्व्स भी कई बार कमज़ोर हो जाते हैं या वहाँ की मसल्स ढीली पड़ना स्टार्ट हो जाती है और उसके चलते भी ब्लड वहाँ जो स्टोर हुआ है वो होल्ड ही नहीं कर पाता और वो निकल जाता है। इसकी वजह से भी इरेक्शन आता तो ज़रूर है, पर वो ज, बहुत जल्द ढीला पड़ जाता है और इरेक्शन चला जाता है। अब आता है दूसरा कारण, इसे मानसिक कारण हम कह सकते हैं। विशेष तौर पर स्ट्रेस और एंजाइटी आज के समय में एक बहुत बड़ा कारण है इस समस्या के पीछे, खास तौर पर परफॉर्मेंस एंजाइटी या फिर आपके संबंधों में किसी प्रकार की खटास चल रही है या इस प्रकार की समस्या में कोई अन्य मानसिक कारण, मानसिक दबाव अगर आपका बना रहता है, आपके परिवार का हो, आपके काम धंधों का हो, उसके चलते भी समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसको कुछ इस तरीके से आप समझ सकते हैं। मान लेते हैं आपके सर के ऊपर किसी ने बंदूक रखी और बंदूक रखने वाला आपको ये कहे कि बंदूक रखे रखे आप अपने लिंग में तनाव लेकर आइए, तो क्या ऐसी स्थिति में आपके लिंग में तनाव आ सकता है? कभी नहीं आएगा। अब वो बंदूक रखने का काम जो और किसी ने किया हुआ था वो किसी को करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका दिमाग ही इसके लिए पर्याप्त है। सारे दिन स्ट्रेस, एंजाइटी ऐसी स्थिति बना देती है, विशेष तौर पर संबंध बनाते समय ऐसी स्थिति बना देती है कि इस प्रकार की समस्या होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अभी यहाँ मैं एक बात और कहना चाहूँगा, जितना अधिक स्ट्रेस और एंजाइटी या डिप्रेशन समस्या का कारण बनती है, उतना ही कारण इस समस्या में प्रयोग किए जाने वाली एलोपैथिक दवाइयों का प्रयोग भी है और कुछ आयुर्वेदिक दवाइयों का प्रयोग भी है। उसके बारे में हम आगे बात करेंगे, क्योंकि उनके चलते आपका दिमाग कुछ सोचने समझने की स्थिति में ही नहीं रह पाता। आपकी लिबिडो पावर धीरे धीरे समाप्त होती जाती है। ऐसी स्थिति में जब आपकी इच्छा ही ना हो किसी कार्य को करने की, तो वो लगभग कार्य कर पाना असंभव के समान हो जाता है। और एक और सबसे बड़ा मानसिक कारण जो मैंने अपने प्रैक्टिस में अनुभव किया वो है खुद के ऊपर विश्वास का अभाव। आप दूसरों की बातों को सुनकर या फिर अपने आप ही अपने मन में ये धारणा बैठा लेते हैं कि ये कार्य आप कर ही नहीं सकते, मैं इस योग्य हूँ ही नहीं, आपको ये समस्या अपने आप अनुभव होना प्रारंभ हो जाएगी। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप अपने मन में शंका रखेंगे तो ना केवल लिंग में तनाव लेकर आने में आपको समस्या अनुभव होगी, बल्कि उस तनाव को बनाए रखने में भी बहुत अधिक कठिनाई आपको आने वाली है। अब आता है तीसरा कारण और वो है लाइफस्टाइल फैक्टर, और उसमें सबसे पहला आता है पॉल्यूशन और स्मोकिंग। इस समस्या के सबसे प्रमुख कारणों में से एक है। जैसा मैंने आपको बताया, अगर लिंग तक ब्लड फ्लो अच्छे से पहुंच ही ना पाए तो इरेक्शन में दिक्कत आनी प्रारंभ हो जाती है। और स्मोकिंग और पोल्यूशन दोनों ही हमारे ब्लड वेसल्स को डैमेज करते हैं, ब्लड फ्लो को धीमा करते हैं, ब्लॉक करने का काम करते हैं, जिसके चलते ना केवल हमारी सेक्सुअल हेल्थ इम्पैक्ट होती है बहुत नेगेटिव तरीके से, बल्कि ये हमारी हार्ट हेल्थ को भी बहुत अधिक डैमेज पहुंचाता है, जिसके चलते हमारे बॉडी में ब्लड फ्लो बाधित होता है और समस्या का कारण ये बन सकते हैं। इसके अलावा जितने भी नशे हैं वो भी नेगेटिव तरीके से हमारी जो लिबिडो पावर है उसको प्रभावित करते हैं। उनके चलते न्यूरोलॉजिकल डैमेज हो सकता है, दिमाग से सिग्नल ही अच्छे से नहीं पहुंच पाएगा तो समस्या आनी है और ब्लड फ्लो में तो दिक्कत करते ही है। इसके अलावा लाइफस्टाइल डिजीज़, एक मोटापा सबसे बड़ा कारण बनता जा रहा है इरेक्शन की समस्या के पीछे। मोटापे के चलते टेस्टोस्टेरोन का लेवल हमारे शरीर में कम होना प्रारंभ हो जाता है, हार्मोनल बैलेंस नेगेटिव तरीके से इम्पैक्ट होना प्रारंभ हो जाता है। डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन जैसी बीमारियां जो ब्लड फ्लो को इम्पैक्ट करती है, उनके होने की संभावना मोटापे में अधिक हो जाती है, जिसके चलते भी ब्लड वेसल्स में कोलेस्ट्रॉल आदि का जमाव भी प्रारंभ हो जाता है और समस्या होने की संभावना भी अधिक हो जाती है। ब्लड फ्लो अच्छे से नहीं हो पाता। एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा, ऐसा नहीं है कि जिनका वज़न कम हो उनको दिक्कत तो नहीं हो सकती। अगर आप बहुत देर तक बैठे रहते हैं, स्ट्रेस एंजाइटी ज़्यादा लेते हैं, तो ब्लड वेसल्स आपकी भी डैमेज हो सकते हैं, सर्कुलेशन आपका भी प्रभावित हो सकता है और आपको भी दिक्कत आ सकती है। यहाँ मैं नींद को और जोड़ना चाहूँगा। दरअसल नींद अच्छे से ना लेने के चलते स्ट्रेस और एंजाइटी का लेवल हमारे शरीर में बढ़ता है। साथ ही साथ आपके शरीर में कोर्टिसोल नाम के हार्मोन का लेवल भी बढ़ता है और कोर्टिसोल को एंटी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी कहा जाता है। तो मतलब टेस्टोस्टेरोन कम होगा, समस्या बढ़ेगी। नींद को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। इसके अलावा कुछ अन्य प्रमुख कारण भी हो सकते हैं। इसमें सबसे प्रमुख है दवाइयों का प्रयोग, और उसमें भी अधिकतर अंग्रेजी दवाइयों का प्रयोग, पर कुछ आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं। पर पहले अंग्रेजी दवाइयों के बारे में जान लेते हैं। ख़ास तौर पर स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन में प्रयोग किए जाने वाली दवाइयाँ, हाई ब्लड प्रेशर में प्रयोग किए जाने वाली एलोपैथिक दवाइयाँ, इसके अलावा कैंसर और पार्किंसन जैसी बीमारी में प्रयोग किए जाने वाली दवाइयाँ और हार्मोन्स और स्टेरॉयड। ख़ास तौर पर आजकल जो बालों के ट्रांसप्लांट वगैरह के लिए जो हेयर ट्रांसप्लांट एक्सपर्ट होते हैं वो स्टेरॉइड्स लिखते हैं, वो बहुत अधिक समस्या उत्पन्न करते हैं। मेरे पास बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स आते हैं। इस समस्या में केवल ऐसा नहीं है कि केवल एलोपैथिक दवाइयाँ ही जिम्मेदार हो, कुछ आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी यहाँ पीड़ा का कारण हो सकती है। ऐसा नहीं है कि हमें केवल अच्छाई अच्छाई है, हमारे अंदर भी बुराई हो सकती है, उनके बारे में भी जानना चाहिए। तो कुछ आयुर्वेदिक दवाइयाँ, खास तौर पर ऐसी दवाइयाँ जिनमें अफीम या भांग का प्रयोग किया गया हो, या फिर कुछ अज्ञानी वैद्य संखिया, पारद, कुचला जैसी अत्यंत तीव्र औषधियों का प्रयोग बेवकूफ़ी भरे तरीके से करते हैं, करवाते हैं, तो इरिवर्सिबल डैमेज संभव है। जिनको ठीक नहीं है, जिनको ठीक नहीं किया जा सकता, ऐसा नुकसान संभव है। तो ये थे कारण। अब हम बात करेंगे इसका समाधान कैसे किया जाए। सबसे पहले हमें कौन-कौन से ब्लड टेस्ट करवाने चाहिए, कौन-कौन से टेस्ट करवाने चाहिए, अपने रहन-सहन, अपने खान-पान में क्या कुछ बदलाव लेकर आने चाहिए, क्या कुछ योग मुद्राएं प्रयोग करनी चाहिए, क्या कुछ घरेलू नुस्खे प्रयोग किए जा सकते हैं, कौन सी आयुर्वेदिक औषधियाँ इस अवस्था में लाभ प्रदान कर सकते हैं, किन औषधियों का प्रयोग हम खुद से कर सकते हैं और किन औषधियों के विषय में हमें चिकित्सक के मार्गदर्शन की आवश्यकता होगी। सब के विषय में मैं विस्तार से बात करूँगा।
और उन सब वीडियोस को देखने के लिए आप मेरे इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। इस कोर्स को फ्री में रखने वाला था, पर फ्री की चीज़ की कोई वैल्यू करता ही नहीं है, तो इसलिए जो मेरी फ़ीस है उससे भी आधी से भी कम कीमत पर ये कोर्स मैंने उपलब्ध करवाया है। इस कोर्स को पूरा देखने और समझने के पश्चात एक बात मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ, अगर आप इसको अच्छे से देख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आप में से सत्तर प्रतिशत से भी ज़्यादा लोगों को मुझसे कंसल्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। इस कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन, बायो या फिर बहुत सारी जगह पर मिल जाएगा, मिल जाएगा, चिंता मत कीजिए। नमस्कार।